पिछले सब जितना वीडियो है उसको देखने के लिए, उसको इतना सारा प्यार देने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। और उन लोग का खास करके तो बहुत बहुत धन्यवाद जो कि मेरे साथ इंटरेक्ट किए कमेंट सेक्शन के द्वारा। और यहाँ पे हम लोग आज बात करेंगे एक प्राइवेट सेक्टर बैंक के ऊपर जो कि axis बैंक लिमिटेड है। और इसके ऊपर बात करने से हम लोग को एक चीज़ पता चलेगा, हम लोग को यहाँ पे बहुत लर्निंग मिलने वाला है, क्योंकि एक अच्छा खासा चार्ट पैटर्न यहाँ पे बन रहा है और यहाँ पे आप लोग को इन्वेस्टमेंट में डिसीजन लेने के लिए काफ़ी मदद हो पाएगा। और आप लोग को ट्रैप में जो भी होता है कि अरे ये बहुत ज़्यादा गिर रहा है तो उसमें निकल जाना, या ये बहुत ज़्यादा चढ़ रहा है तो उसमें एंटर कर जाना, ये वाला जो डिलेमा है इसमें आप लोग को अच्छा खासा क्लियरेंस मिल जाएगा और आप लोग का इन्वेस्टमेंट में अच्छा खासा एक डायरेक्शन मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ बात करूंगा आज axis बैंक के ऊपर। तो axis बैंक एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है, इसमें कोई बोलने वाली बात है नहीं। तो यहाँ पे जब हम लोग इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन देखेंगे तो one lakh thirty three thousand crore का कंपनी है, राइट, एक लार्ज कैप कंपनी है बाय डिफ़ॉल्ट। और यहाँ पे आर ओ सी आपको दिखेगा five point five five, okay. तो यहाँ पे अगर पीयर्स कंपैरिजन किया जाए तो लगभग axis बैंक और आईसीआईसीआई बैंक है, दोनों का आर ओ सी आपको आज यूजुअल दिखेगा, मतलब आसपास का ही दिखेगा। अगर यहाँ पे अगर लोग पी कंपेयर करोगे तो आईसीआईसीआई बैंक थोड़ा सस्ता दिखेगा और axis बैंक काफ़ी महंगा दिखेगा, राइट। ये वाला बात आप लोग को ध्यान में रखना होगा, करेक्ट। तो यहाँ पे हो गया ये वाला बात जो आर ओ सी और पी के बाद हम लोग कर दिए, पी कंपैरिजन कर दिए। और यहाँ पे हम लोग डेट देख नहीं सकते क्योंकि ये एक प्राइवेट बैंक है, बैंकिंग सेक्टर में हम लोग डेट देखा नहीं जाता because वो उन लोग का एक एसेट के हिसाब से ही काम करता है और डेट टू इक्विटी रेशियो भी हम लोग का कोई काम का चीज़ है नहीं, करेक्ट। तो यहाँ पे हम लोग अगर देखेंगे प्रोमोटर होल्डिंग तो बहुत कम है, 14.75% का प्रोमोटर होल्डिंग है। अगर इन्वेस्टर्स में हम लोग जाएंगे तो यहाँ पे एफ आई आई अपना स्टेक अच्छा खासा रिड्यूस किए हुए हैं और दिसंबर 2019 में 48% था, सीधा 45.949% में आ चुका है और उसके बाद फिर से थोड़ा सा बढ़ा हुआ है on in the case of the June. और यहाँ पे डी आई आई भी अपना जो भी स्टेक है वो थोड़ा सा कवर अप किए हुए हैं, राइट। और लेकिन हम लोग थोड़ा सा जो कि हम लोग पब्लिक है, थोड़ा सा हम लोग का इजाफा आया हुआ है स्टेक होल्डिंग में, राइट। और यहाँ पे प्रोमोटर के हिसाब से देखा जाए तो प्रोमोटर भी थोड़ा सा इसमें आपका अपना जो भी स्टेक होल्डिंग है थोड़ा सा रिड्यूस किए हुए हैं, तो 16% से 15.99 तक आ गए हैं, राइट। तो इतना जल्दी तो वहाँ पे रिड्यूस नहीं कर सकते, तो ग्रेजुअली रिड्यूस कर रहे हैं अगर आप लोग देखोगे लास्ट 12 से 13 साल में, करेक्ट। तो ये था axis बैंक का हम लोग का बात, ये आपका फंडामेंटल। और यहाँ पे अगर मैं इसका एनपीए की बात करूँ, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर है, यहाँ पे एनपीए बात करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे जब मैं एनपीए के पास जा रहा हूँ, यहाँ पे ये वाला सेक्शन में, तो ये सेक्शन में हम लोग को दिख जाएगा कि जो ग्रॉस एनपीए है वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, करेक्ट। और यहाँ पे जो नेट एनपीए है वो घटा हुआ है, राइट। अगर परसेंटेज के हिसाब से देखा जाए तो ये five point two five, two six percent था, जो कि 2019 का रिजल्ट के हिसाब से, ये मैं ईयरली रिजल्ट दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे अगर 2020 में आ जाएंगे तो 4.86 आप लोग का आ जाएगा। और यहाँ पे नेट एनपीए अगर बात किया जाए तो 2.06% था 2019 में और 1.56 हो गया आपका 2020 में, जो कि एक अच्छी बात है। दोनों के केस में अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे नेट एनपीए और ग्रॉस एनपीए दोनों घटा हुआ है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। और यहाँ पे जो रिटर्न ऑन असेट्स है तो ये थोड़ा सा घटा हुआ है, मतलब लगभग, अ, मतलब एक तिहाई हो गया है, राइट। तो यहाँ पे एक, एक चीज़ देखने के लिए बात है, बट हम लोग का जो कॉन्सेंट्रेशन करने के लिए जो भी बात है, that is NPA और ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए दोनों घटा हुआ है, तो एक पॉजिटिव साइन हम लोग को यहाँ पे मिल जाएगा। अगर हम मैं बात करूंगा कासा रेशियो की, यहाँ पे कासा रेशियो में निकाला हुआ था, तो कासा रेशियो के हिसाब से ये 40% आपका कासा रेशियो दिखा रहा है, जो कि एक अच्छी खासी कासा रेशियो है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये था हम लोग का फंडामेंटल। और फंडामेंटल के बाद हम लोग एक बार प्रॉफिट लॉस में भी चलते हैं। तो यहाँ पे जो जब भी हम फिनेंशियल स्टेटमेंट हम लोग रिसर्च करते हैं तो यहाँ पे हम लोग को दिख जाएगा कि इसका कंसिस्टेंट प्रॉफिट दिखा नहीं रहा है। और 2019 में 5000 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया था, उसके बाद 2020 में सीधा 1853 करोड़ में आ चुका है। और यहाँ पे आगे और घटने के लिए चांसेस में है, because last 12 महीने का अगर देखा जाए तो 1691 करोड़ का आप लोग का एक नेट प्रॉफिट दिखेगा। तो यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे एक थोड़ा सा डाउन मोमेंट पे आ चुका है। और यहाँ पे अगर हम लोग रेटिंग के बात करेंगे तो यहाँ पे लगभग 6 आउट ऑफ 10 यहाँ पे मैं रेटिंग दूंगा, करेक्ट। और यहाँ पे पॉजिटिव मेरे को उतना ज़्यादा कुछ भी नहीं दिखा अभी तक, करेक्ट। और यहाँ पे हम लोग को उस हिसाब से डिसीजन लेना है। तो ये वाला लॉन्ग टर्म विजन के लिए हम लोग का उतना ज़्यादा सही नहीं रहेगा आज पर now condition of the Axis Bank, right. तो यहाँ पे अगर बात करेंगे हम लोग टेक्निकल एनालिसिस की, तो यहाँ पे मैं आज बोल रहा हूँ ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ द अगस्त में मैं शूट कर रहा हूँ ये वाला वीडियो। तो यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा प्री मार्केट के मार्केट ओपनिंग से पहले, तो यहाँ पे मैं, अ, आप लोग को दिख जाएगा एक, अ, कंसोलिडेशन, लंबा कंसोलिडेशन दिख जाएगा। और यहाँ पे जो उछाल आया हुआ था उतना ज़्यादा अच्छा आपका स्लोप नहीं था, और ये कंसोलिडेशन के बाद एक अच्छा खासा ब्रेकआउट होने वाला है। तो ये ब्रेकआउट किस तरफ होगा उसको जानने के लिए इसका जस्ट अपर वाला जो होता है हम लोग का 1 वीक का चार्ट, तो 1 वीक में अगर चलेंगे तो यहाँ पे भी आपको आप लोगों को कंसोलिडेशन दिख जाएगा। और यहाँ पे ऊपर आने के लिए कोशिश किया और यहाँ पे कंसोलिडेशन काफ़ी अच्छा खासा कंसोलिडेशन चल रहा है, करेक्ट। तो इसका भी ब्रेकआउट यहाँ पे हम लोग अगर हम लोग यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से हम लोग यहाँ पे डिसाइड नहीं कर सकते, तो 1 मंथ में हम लोग को जाना पड़ेगा। तो 1 मंथ के चार्ट के हिसाब से तो ये एक बार ऊपर जाने के लिए ज़रूर कोशिश करेगा। तो यहाँ पे अगर, अगर आप लोग देखोगे तो शॉर्ट टर्म में ये फोर फाइव ट्वेंटी के आसपास का लेवल एक बार टच कर सकता है, because जब भी कंसोलिडेशन होता है एक बार अपर वाला जो लाइन होता है यहाँ पे एक बार टच करने के लिए कोशिश ज़रूर करता है। तो यहाँ पे अगर यहाँ थो, थोड़ा सा भी नीचे भी आ जाए, मैं मार्जिन लेके बता रहा हूँ, तो 520 के लगभग आसपास का एक टच हो सकता है in the case of the short term, मतलब मैं बात कर रहा हूँ अगर एक महीना या डेढ़ महीना के बीच में, करेक्ट। अगर मैं बात करूँ इसका मल्टीबैगर पैटर्न की, तो मल्टीबैगर पैटर्न के हिसाब से रिवर्स ट्रायंगल बना हुआ था, 2019 में बना हुआ था, उसके बाद बनने के लिए बहुत बार कोशिश हुआ लेकिन बन नहीं पाया। और यहाँ से अच्छा खासा यहाँ पे मूवमेंट दिया हुआ, लगभग 10 गुना का आसपास का इन्वेस्टमेंट में रिटर्न मिल चुका है ऑलरेडी आफ्टर टू थाउजेंड नाइन। और यहाँ पे भी अगर अच्छे अच्छे से शार्प रिवर्स ट्रायंगल बन जाए देन आप लोग का इन्वेस्टमेंट में अच्छा खासा रिटर्न मिलने के लिए भी उम्मीद आप लोग कर सकते हो। अगर आप लोग इस चैनल के साथ जुड़े हुए हो तो अच्छी बात है, आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाएगा, मैं पोस्ट में डाल दूंगा। अगर नहीं हो तो एक बार जुड़ जाइए सो that आपको ये वाला पोस्ट मिल सके। जब भी इसका क्रॉसओवर हो मैं आपको एक बार अपडेट कर दूंगा, करेक्ट। तो यहाँ पे फिर मैं वापस आ जाता हूँ। हम लोग का सबसे रिलायबल पैटर्न होता है जो कैंडल स्टिक, तो कैंडल स्टिक में आप लोग को दिख जाएगा यहाँ पे एक तो गैप गैप डाउन ओपनिंग हुआ था, राइट। तो ये जो गैप डाउन ओपनिंग जो हुआ था, मैं बात कर रहा हूँ 20 अगस्त को, तो ये वाला गैप भरने के लिए ज़रूर कोशिश करेगा, चाहे आज हो या एक, एक दो ट्रेडिंग सेशन के बाद भी हो। तो यहाँ पे जब भी क्रॉस करेगा तो वही जो, जो हम लोग का बात करेंगे तो शॉर्ट टर्म में विद इन टू टू थ्री आपका ट्रेडिंग डेज एक बार 445 का लेवल आराम से टच कर सकता है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। बिकॉज कोई भी गैप ये छोड़ के जाता नहीं है, गैप हमेशा कभी ना कभी ये क्लियर करता ज़रूर है, करेक्ट। जैसे कि यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि यहाँ पे बहुत अच्छा खासा यहाँ पे गैप अप ओपनिंग हुआ था, फिर अच्छे अच्छे से उसको कंप्लीट भी कर दिया, करेक्ट। तो ये वाला आप लोग को देखने वाला चीज़ है। तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म का बात करूँ तो एक बार 445 का लेवल आराम से देखने के लिए मिल सकता है एक या दो दिन में, करेक्ट। फिर मैं डाइवर्जेंस पे डाइवर्जेंस पे जाता हूँ। यहाँ पे एक बना था बियरिश डाइवर्जेंस, राइट, और यहाँ पे जैसे कि लोअर हाई बना हुआ था, यहाँ पे हायर हाई बना हुआ था, तो ये कंटिन्यूएशन था, जो भी ट्रेंड था उसका कंटिन्यूएशन था। तो इसका डाउन ट्रेंड था तो डाउन ट्रेंड थोड़ा सा कंटिन्यू किया और थोड़ा सा गिरेगा भी तो भी, भी कोई दिक्कत की बात नहीं। लगभग इसका रिजल्ट, ये जो डाइवर्जेंस था, डाइवर्जेंस का रिजल्ट लगभग कंप्लीट हो चुका है। तो अभी के लिए कोई भी डाइवर्जेंस नहीं बना हुआ है आज सच, तो यहाँ पे हम लोग कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकते, राइट। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें निफ्टी के साथ कोरिलेशन में तो 0.64 है। 0.64 का मतलब हो गया कि आपके आपका जो भी निफ्टी के साथ व्यू रहेगा, अगर निफ्टी अगर 100 पॉइंट मूव करता है, मतलब सौ सौ पॉइंट मूव करता है, उसका मतलब यहाँ पे थोड़ा सा इजाफा आएगा ही आएगा, ठीक है ना। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपका जो भी निफ्टी के साथ मतलब इसका 60% ही ये मूव करेगा, ऐसा कोई बात नहीं है। इसका जो कोरिलेशन कोफिशिएंट है उसके हिसाब से आप लोग का निफ्टी का जो भी व्यू होगा axis बैंक का, उसी हिसाब से व्यू होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ आपका स्टॉकेस्टिक आर एस आई का, तो स्टॉकेस्टिक, स्टॉकेस्टिक आर एस आई में आप लोग को भी दिख जाएगा एक चीज़। यहाँ पे मैं इसका जो कोड है एक्स बी के, मैं उसको एंट्री कर रहा हूँ ए एक्स बी के, जो कि axis बैंक का एक कोड है। और यहाँ पे ड्रॉप डाउन में मेरे को N S C Axis bank limited मिल चुका है। तो यहाँ पे आप लोग को दिख जाएगा एक गिरावट, राइट। तो यहाँ पे ये वाला जो गिरावट है ये थोड़ा सा कंटिन्यू करने के लिए कोशिश में रहेगा। और वन वीक के हिसाब से बात किया जाए तो हम लोग का यहाँ पे भी एक गिरावट का एक बार संकेत मिल रहा है, राइट। और यहाँ पे जो वन मंथ का जो भी है यहाँ पे एक उछाल का संकेत मिल रहा है। तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन है यहाँ पे, आप लोग को मैं जब कंक्लूजन बताऊंगा तो यहाँ पे आप लोग को क्लियर क्लैरिटी आ जाएगा। तो सीधा चलते हैं हम लोग कंक्लूजन पे। कंक्लूजन क्या है कि यहाँ पे Long term investment अभी के लिए नहीं कर सकते हम लोग, राइट। और ज़्यादा हम लोग स्विंग ट्रेड में इसमें करना चाहिए जिस हिसाब से हम लोग को चार्ट पैटर्न बताए। तो यहाँ पे जैसे कि एक बार कंसोलिडेशन मोड में आ रहा है तो कंसोलिडेशन मोड में आने से एक बार फाइव जो भी मैं बताया फाइव ट्वेंटी का लेवल एक बार टच कर सकता है और यहाँ पे भी एक बार यहाँ पे उछाल आने के लिए कोशिश कर सकता है, करेक्ट। और यहाँ पे जो भी कैंडलस्टिक का पैटर्न के हिसाब से थोड़ा सा डाउन मूव दिखा सकता है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो गैप अप है वो गैप अप पूरा करने के लिए ये थोड़ा सा ऊपर जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल बना हुआ था इसके साथ ये वॉल्यूम सपोर्ट में नहीं था। तो यहाँ पे थोड़ा रिस्क लेके आप लोग को इसमें काम करना होगा axis बैंक में। तो यहाँ पे एक डाइवर्जेंस बना था, बियरिश डाइवर्जेंस, तो लगभग ख़त्म होने के लिए आया है, तो थोड़ा सा उछाल यहाँ पे भी दिखा सकता है। तो ये चारों हो गया हम लोग का एक बार पॉजिटिव ट्रेंड, ओके। तो यहाँ पे जो भी है यहाँ पे मंथली वाइज पॉजिटिव ट्रेंड दिख रहा है, बट शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा नेगेटिव दिख सकता है। बट यहाँ पे जो भी गैप अप है तो ये गैप अप को पूरा करने के लिए ये वाला ज़्यादा सबसे ज़्यादा हम लोग का रिलायबल पैटर्न साबित हो, होगा आगे, करेक्ट। तो ये वाला मैं आपको आशा करता हूँ कि आप लोग समझ में आया होगा ये वाला जो axis बैंक का बात हम लोग की। कोई भी डाउट हो फिर से आप लोग कमेंट्स में पूछ सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्राइस लेवल एक बार नोट कर लीजिए, फिर भी आ, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपको कमेंट सेक्शन में आपको हेल्प भी कर दूंगा। आपका अपना अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का सबका ख्याल रखिए और अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you, thank you so much.